Welcome to our channel Easy and Deep Way.
Continue करते हैं Important MCQ की एक नेक्स्ट सीरीज जिसमें health, physical and yoga subject के अंदर हम पोस्चरल डिफॉर्मिटीज के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। हमने इससे पहले की वीडियो में पोस्चर्स के बारे में पढ़ा था, जिसमें हमने गुड पोस्चर और बैड पोस्चर्स के बारे में डिस्कस किया था। उस वीडियो का लिंक आपको ऊपर सजेशन बॉक्स में आई बटन में दिया गया है, प्लीज़ आप पहले उस वीडियो को देखिए, उससे आपको ये वीडियो के सारे के सारे टाइप्स और भी अच्छे से समझ आएंगे। तो कौन-कौन से हैं टाइप्स इसके देख लेते हैं। Kyphosis, lordosis, rigid spine, kypholordosis, scoliosis, knock knee, rickets, flat foot और टेलिप्स। तो ये सारे के सारे टाइप्स पे हम क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। अगर आपने अच्छे से समझ लिए तो आप इसको कंसेप्ट बेसिस पे भी अच्छे से एग्जाम में अटेम्प्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो हम इसको इजी डायग्राम के थ्रू करेंगे। देखते हैं first question, which of the following is और आर ऑफ पोस्चरल डिफेक्ट्स। तो यानी कि हमारे हमने पोस्चरल डिफेक्ट्स पढ़े थे कि जो पोस्चर्स में कमी होती है, जब हम बैड पोस्चर्स हो जाते हैं तो वो किस कौन कौन से होते हैं। काइफोसिस और lordosis, flat foot, clawfoot, scoliosis और तो हम अभी हमने मैंने बताया था ये सारे के सारे टाइप्स होते हैं पोस्चरल डिफेक्ट्स के। ठीक है, नेक्स्ट है when there is an normal curvature of spine, यानी कि जब हमारी जो स्पाइन है वो नॉर्मल तरीके से मुड़ जाती है from front to back resulting in hump towards the back, यानी कि जो हमारी बैक है वो भी थोड़ी सी मुड़ जाती है फ्रंट टू बैक से, तो उसको क्या बोलेंगे हम। आप डायग्राम में देख सकते हैं कि हमारी इसमें क्या है, जो बैक है, जो हमारे शोल्डर है वो बाहर की तरफ आए हुए और बैक अंदर की तरफ है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, काइफोसिस और राउंड बैक। ठीक है, नेक्स्ट है इसमें kyphosis of anterior posterior is found mostly in. तो जो काइफोसिस होता है वो अभी हमने देखा वो शोल्डर के आसपास होता है, और वो कहाँ कहाँ पे होता है, नेक में, बैक में, थ्रोरिक रीजन में या फिर कहीं कहीं भी नहीं। तो वो थ्रोरिक आप देख सकते हैं हमारे पास सबसे ऊपर होता है हमारा सर्वाइकल, फिर होता है हमारा थ्रोरिक, फिर होता है लंबार, सैक्रम और कोक्रिक्स। तो जो काइफोसिस है वो कहाँ पर पाया जाता है, वो थोरिक रीजन में पाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है the shape of the body in kyphosis postural defects becomes. तो कैसी हो जाती है हमारी बॉडी की शेप, देख लेते हैं। Extension of neck and upper part of the back. बिल्कुल अभी हमने पीछे वाले डायग्राम में देखा था जो हमारी नेक और शोल्डर्स है वो थोड़े से बढ़ जाते हैं। फ्लेक्सर ऑफ हिप, यानी कि जो हमारे हिप है वो थोड़े से ऐसे उनको में फ्लेक्सेस आ जाते हैं, वो सरक जाते हैं। एक्सटेंसर ऑफ हिप वो भी होता है। तो सारे के सारे इसके क्या पाए जाते हैं, डिफेक्ट्स पाए जाते हैं काइफोसिस के अंदर। नेक्स्ट है Which type of treatment और asanas are suggested for flex of hip bones. तो जब हमारे हिप बोन्स में फ्लेक्सेस आ जाते हैं तो जब वो सरक जाते हैं तो उसके लिए ट्रीटमेंट्स और आसन बताए जाते हैं, एक्सरसाइज बताई जाती है डॉक्टर के द्वारा। तो वो कौन कौन सी होती है? नौकासन, धनुरासन, बोथ या नन। तो आप देखिए डायग्राम में कि नौकासन कैसे होता है कि जब हम अपनी बैक, ये पूरा का पूरा जोर हमारी बैक पे पड़ता है और हमारी स्पाइन पे पड़ता है, और ऐसे ही धनुरासन में, तो ये दोनों के दोनों आसन ही हमारे फ्लेक्स हिप्स के लिए सजेस्ट किए जाते हैं, जिससे काइफोसिस को हम ठीक कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है द एग्जाग्रेशन यानी कि बढ़ना किस चीज का, of normal forward curve in the limbs region resulting in a hollow back is known as. तो जो होलो बैक क्या होता है, हमने पहले भी पढ़ा था कि होलो बैक में हमारी जो हड्डी होती है वो अंदर की तरफ झुक जाती है। आप डायग्राम में देख सकते हैं कि जो हमारी वो अंदर एक होल सा बन जाता है, बिल्कुल शेप ले लेती है ये एक, तो वो किस में होता है, वो लॉर्डोसिस में होता है। ठीक है, तो आप इसको डायग्राम में अच्छे से देख सकते हैं कि जो हमारी नॉर्मल है वो कितनी कम शेप में है और जो हमारी लॉर्डोसिस है उसमें कैसे बिल्कुल डीप में होल बना हुआ है। नेक्स्ट है causes of lordosis may be an early symptom of. तो जो अभी हमने लॉर्डोसिस पढ़ा था उसके क्या-क्या कारण होते हैं। ट्यूबरक्लोसिस ऑफ स्पाइन होता है, बिल्कुल, तो अगर आपको लॉर्डोसिस है तो आपको ट्यूबरक्लोसिस हो सकता है स्पाइन के अंदर, हिप डिजीज हो सकती है और malnutrition with poor muscles, बिल्कुल, तो आपकी मसल्स बिल्कुल कमजोर हो जाती है माल न्यूट्रिशन के कारण। तो सभी के सभी क्या होते हैं, इसके कॉजेज होते हैं। नेक्स्ट है signs of lordosis include which except. तो देखो इंक्लूड फॉलोइंग एक्सेप्ट, तो जो हमारे लॉर्डोसिस होते हैं उसमें कुछ साइंस होते हैं, एक है जो उसमें से नहीं है, देख लेते हैं कौन सा नहीं है। एक्सटेंसर ऑफ द हिप, बिल्कुल अभी हमने पढ़ा था, फ्लेक्सर ऑफ द हिप भी पढ़ा था, एक्सटेंसर ऑफ नेक नहीं, ये किस में होता है, ये काइफोसिस में होता है, और लॉन्ग स्पाइनल मसल ये भी होता है। ठीक है, तो ये सारे के सारे लॉर्डोसिस के साइंस हैं। नेक्स्ट है which type of exercise for treatment of lordosis are suggested. तो हमने काइफोसिस की भी पढ़ी थी ट्रीटमेंट और एक्सरसाइजेज, और अभी लॉर्डोसिस के देख लेते हैं सिटअप्स, उड्डयन बंद, पश्चिमोत्तान आसन और सभी। तो आप डायग्राम में देख सकते हैं उड्डयन बंद, जिसमें हम अपनी जो सांस होती है उसको बिल्कुल बाहर निकाल के और अपना जो नेक को, हमारी जो ठोड़ी है उसको नीचे लगाते हैं, इसमें एक्सेल इनहेल करते हैं, हम अपनी मतलब सांसों को बाहर छोड़ते हैं। और पश्चिमोत्तान आसन आप देख सकते हैं कैसे हम अपनी हमारी पूरी की पूरी बैक को प्रेशराइज करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है when upper long spinal muscle became lengthened यानी कि बढ़ जाती है and lower long spinal muscle shortened यानी कि जो नीचे से है जो स्पाइनल कॉर्ड वो छोटी हो जाती है और ऊपर से बढ़ जाती है, तो उसमें किस चीज की कमी में होता है ये काइफोसिस, लोडोसिस और काइफोलोडोसिस। तो देखिए आप कि हमारी शॉर्टेंड यानी कि ऊपर से हमारी क्या होती है हाइट, हम झुक जाते हैं तो हमारी हाइट ही कम हो जाती है, यानी कि लॉस ऑफ हाइट होता है इसमें। और देखो ये आप काइफोटिक में देख सकते हो कर्व कैसे बाहर की तरफ नॉर्मल के कंपैरिजन में आती है और लोडोटिक में वो बिल्कुल अंदर होलो बन जाती है। तो ये किसमें होता है, काइफोलोडोसिस में होता है। क्लियर है। नेक्स्ट है in case of kypholordosis what should be treated first. तो अगर मान लो काइफोलोडोसिस होता है तो हमें सबसे पहले किसका ट्रीटमेंट करना चाहिए, काइफोसिस का, लोडोसिस का या फिर दोनों का। तो सबसे पहले हमें काइफोसिस का ट्रीटमेंट करना चाहिए, उससे हमें हमारी बॉडी को स्ट्रेट करने में हेल्प मिलेगी। नेक्स्ट है when flexibility of the body is almost lost, यानी कि जब हमारी जो बॉडी होती है वो बिल्कुल रिजिड हार्ड हो जाती है तो उसे हम क्या बोलेंगे, नोकनी, नो, रिजिड, बिल्कुल। तो रिजिड हार्ड हो जाती है तो रिजिड स्पाइन उसको बोलेंगे। तो आप देख सकते हैं कि जैसे हम जरा सा भी अगर अपनी कमर को हिलाते हैं तो हमारी कमर में दर्द होना शुरू हो जाता है, तो हमारी स्पाइन रिजिड हो जाती है। नेक्स्ट है इसमें which among the following included in causes of rigid spine. तो क्या होते हैं रिजिड स्पाइन के कॉजेज देख लेते हैं। हैबिट ऑफ लॉन्ग सिटिंग, बिल्कुल जब हम ज्यादा देर तक बैठे रहते हैं तो भी हमारी जो स्पाइन है वो बिल्कुल अकड़ जाती है। फिर है due to an injury, injury की वजह से भी हो सकता है। Due to dryness of the fluid of the bones, तो जो हमारी बॉडी है उसमें फ्लूइड होता है जिससे हमारी जो, जो फिंगर्स वगैरह जो हमारी बॉडी है वो चटकने लगती है, तो वो फ्लूइड सूख जाता है, उसकी वजह से भी ये होता है। ठीक है, तो ऑल ऑफ दिस होगा इसका आंसर। नेक्स्ट है द आसन और exercise performed in case of rigid spine is और आर. तो कौन कौन से आसन करने चाहिए हमें देख लेते हैं। हलासन जिसको हम प्लफ पोज बोलते हैं, चक्रासन जिसे ब्रिज पोज बोलते हैं, तो दोनों के दोनों कर सकते हैं। तो कैसे होते हैं ये देख लेते हैं। हलासन जिसमें हम अपनी पूरी की पूरी बॉडी को, अपने पैरों को बिल्कुल पीछे लेके जाते हैं, और चक्रासन में हम अपनी पूरी बॉडी को ऊपर उठा के पैरों पर हाथों पे अपना पूरा का पूरा वजन रखते हैं, तो जिससे हमारी बॉडी फ्लेक्सिबल बनती है। क्लियर। नेक्स्ट है the vertebral column and the shoulder bend to the right और लेफ्ट साइड इन। तो जब हमारी जो शोल्डर है वो हमारे इधर या तो राइट साइड में या फिर लेफ्ट साइड में क्या हो जाते हैं, बेंड हो जाते हैं, तो वो किसमें होते हैं, स्कोलियोसिस और lateral curve to the spinal cord, rigid spine में, नोकनी या किसी में भी। तो आप डायग्राम में देखिए कैसे हमारी जो वैसे नॉर्मल में क्या है बिल्कुल स्ट्रेट है हमारी स्पाइन, रीढ़ की हड्डी, लेकिन जो अब क्या होता है स्कोलियोसिस होता है तो वो बिल्कुल ऐसे बेंड हो जाती है, या तो वो राइट की, तो अब हमारा शोल्डर देखिए ये शोल्डर कैसे ऊपर सरका हुआ है, तो ये ऊपर की तरफ भी राइट में भी जा सकता है और ये लेफ्ट में भी हो सकता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए है इसका आंसर। नेक्स्ट है the in scoliosis the spine cord bend on once और ट्वाइस गिविंग the shape of letter. तो भी हमने ऊपर देखा तो देखो साफ साफ दिख रहा है, तो किस चीज की शेप ले रहा है वो, सी शेप वो ले रहा है, तो ऑप्शन बी होगा इसका आंसर। नेक्स्ट है The rickets is caused because of the, जो रिकेट्स होता है वो क्या होता है, इसमें हमारे जो कमी आ जाती है बॉडी में, न्यूट्रिशंस की कमी होती है, हमें अच्छे से एनवायरनमेंट नहीं मिलता, तो वो क्या होता है, रिकेट्स माना जाता है। तो देख लेते हैं deficiency of vitamin D, phosphorus, salt and sunlight, बिल्कुल। Due to the lack of nutrition, milk, yes, और अनहेल्दी एनवायरनमेंट इन होम और इम्प्योर, तो ये सारे के सारे रिकेट्स के कारण माने जाते हैं। नेक्स्ट है इसमें the knock knee is due to, तो अब आप देखिए जो ऊपर रिकेट्सा और नोकनीसा ये एक दूसरे से रिलेटेड होता है। इसमें क्या होता है कि जो हमारी लेग्स, एक में क्या होता है हमारी लेग्स बो हो जाते हैं और एक में हमारे नी बो हो जाते हैं, ठीक है। तो ये सारे के सारे इसके जो नोकनी के कारण है उसमें रिकेट्स भी इंक्लूड होता है। तो देख लेते हैं नोकनी किस वजह से होता है, रिकेट्स की वजह से, बिल्कुल। Deficiency of vitamin D and calcium, yes. Prolonged standing, तो ज़्यादा देर जब हम खड़े रहते हैं तो उसकी वजह से भी हमारे नी या फिर हमारे जो ऊपर से घुटने हैं वो मुड़ने लग जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, सेकंड लास्ट है इसमें how can we recognise flat foot deformities और कॉजेज। तो फ्लैट फुट देखिए कैसे होते हैं, आप डायग्राम में देख सकते हैं। जो नॉर्मल हमारा फुट होता है वो थोड़ा सा मुड़ा होता है नीचे से ऊपर की ओर, लेकिन फ्लैट फुट बिल्कुल सीधा हो जाता है। तो क्या क्या कमी होती है, क्या क्या कारण होते हैं? वीक फुट मसल होती है, yes. Defective walking and standing posture होते हैं, यस। डिफेक्टिव शूज, बिल्कुल उसके कारण भी ये होता है कि कई बार हम अपने शूज प्रॉपर से नहीं पहनते, तो ये सारे के सारे कारण फ्लैट फुट के माने जाते हैं। लास्ट है इसमें टेलिप्स और क्लब फुट। तो ये क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है कि भाई टेलिप्स का दूसरा नाम क्या है, तो आपको पता होना चाहिए टेलिप्स को क्लब फुट भी कहते हैं। टाइप्स इन्वॉल्व, तो किस किस क्या क्या टाइप्स होते हैं उसके, कोजेनिटल यानी कि जन्म के टाइम पे या फिर एक्वायर्ड यानी कि बाद में भी होते हैं, तो ये दोनों हो सकते हैं। आप देख सकते हैं क्लब फुट में क्या होता है कि जो हमारे फुट होते हैं, जो पंजे होते हैं वो मुड़ जाते हैं, तो उसके कारण क्या होता है, टेलिप्स होता है। तो दोनों के दोनों कोजेनिटल भी होते हैं इसके और एक्वायर्ड टाइप्स भी होते हैं, ठीक है। I hope ये सारे के सारे क्वेश्चंस आपको समझ आए होंगे। आपको ये कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, आप इसको डायरेक्ट एग्जाम में लिख सकते हैं। तो प्लीज़ इसे सभी के साथ शेयर कीजिए और नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। Thank you.